क्या होती है हम इस हेलो स्टूडेंट, केमिस्ट्री की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। Coordination compound में आज का हमारा टॉपिक है isomerism लेसन नंबर टू में आयनन समावयवता। लेसन नंबर वन में हमने पढ़ा था कि समावयवता क्या होती है और Coordination compound में कितने टाइप्स की समावयवता पाई जाती है, मतलब isomerism पाई जाती है। अब लेसन नंबर टू से हमने स्टार्ट करा है। हम हर वीडियो में क्या करेंगे, अलग-अलग टाइप की isomerism पढ़ेंगे और उसे बिल्कुल डिटेल में और आराम से समझेंगे। उसके बाद में हम लास्ट में एक वीडियो बनाएंगे जिसके अंतर्गत Coordination compound में जितने भी टाइप की isomerism पाई जाती है उनको हम एक टेबल के थ्रू क्या करेंगे, याद करेंगे शॉर्ट ट्रिक में। और इस तरह से क्या होगा कि हम कंफ्यूज नहीं होंगे कि किस समावयवता में क्या होता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आयनन समावयवता। अब इस समावयवता को हम समझते हैं तो इसका अगर हम क्या करें, इसे तोड़ें, इस नाम को तोड़ें तो इसमें दो नाम मिल रहे हैं, आयनन और समावयवता। जो समावयवता होती है उसकी डेफिनेशन में आता है कि अगर अणुसूत्र समान हो और कोई गुण जो है, ऐसे कोई दो या दो से अधिक कंपाउंड जिनके अणुसूत्र समान है लेकिन उसकी संरचना कैसी हो, अलग हो, या प्रकाश के प्रति उसका व्यवहार अलग हो, या उसकी जियोमेट्री अलग हो, मतलब किसी न किसी गुण में वो क्या भिन्न हो, तो वो एक दूसरे के समावयवी कहलाते हैं और ये घटना कहलाती है समावयवता। ठीक है, तो हर जितनी भी आप समावयवता पढ़ेंगे उनमें एक चीज कॉमन रहेगी, आपको ये वाली लाइन क्लियर लिखना है। जब उपसहसंयोजी यौगिकों के समावयवता में नहीं, कोऑर्डिनेशन में अगर नॉर्मल आपको इसी समावयवता लिखते हो तो आप लिखो जब यौगिकों के अणुसूत्र समान हो, लेकिन जब उपसहसंयोजी यौगिक तो हमने यौगिक के आगे उपसहसंयोजी लिख दिया क्योंकि हम उपसहसंयोजी यौगिकों में पढ़ रहे हैं ना। तो जब उपसहसंयोजी यौगिकों के अणुसूत्र समान हो तो हर समावयवता जितनी भी हम Coordination compound में पढ़ेंगे उसकी स्टार्टिंग लाइन यही रहेगी। और फिर किंतु करके हम बताएंगे कि वो किस प्रॉपर्टी या किस गुण में वो एक दूसरे से क्या है, भिन्न होते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर भिन्नता जो होगी वो आयनन के कारण होगी। तो हम यह समझने की कोशिश करते हैं कि आयनन क्या होता है। ठीक है, आयनन, तो आयनन क्या होता है, कोई भी इलेक्ट्रोलाइटिक कंपाउंड या कोई भी कंपाउंड, जैसे हम ले लेते हैं एच सी एल, और जब हम इसे विलयन में डालते हैं, मतलब पानी में डालते हैं, तो ये बन जाता है एच पॉजिटिव और सी एल नेगेटिव। इसी तरह अगर मैं कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन लेता हूँ, कॉपर सल्फेट का कंपाउंड लेता हूँ और उसका सॉल्यूशन बनाता हूँ, तो विलयन में जाने के बाद ये बन जाएगा कॉपर डाई पॉजिटिव और एस ओ फोर डाई नेगेटिव। मतलब किसी भी कंपाउंड का उसके आयनों में क्या हो जाना, वियोजित हो जाना, टूट जाना, उसका ionisation हो जाना क्या कहलाता, आयनन कहलाता। एक बार फिर से, किसी भी यौगिक का उसके आयनों में वियोजित हो जाना या टूट जाना उसका आयनन कहलाता है। और आयनन के पश्चात बनते हैं आयन। तो आयनन समावयवता में यही होगा कि जो आयनन हो रहा है उसमें अलग-अलग प्रकार के हमको क्या मिलेंगे, आयन मिलेंगे।
और इसी प्रकार से क्या होगा, एक ही कंपाउंड जब अलग-अलग टाइप के आयन देगा तो कौन सी समावयवता क्रिएट करेगा, आयनन समावयवता। अब हमको इस एग्जाम्पल जो हमने इसमें लिखा है उसी के थ्रू इसको क्या करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल मैं लिखता हूँ, इसमें क्या लिखता हूँ, सी ओ कोबाल्ट, ठीक है, और एमीन जो है, एमीन है वो कितने टाइम है, पाँच टाइम है, ठीक है। और यहाँ पर अंदर की तरफ जो है ब्रोमीन है, तो ये लिख दिया मैंने ब्रोमीन। और अब देखते हैं एस ओ फोर, तो ये लिख दिया मैंने एस ओ फोर, ठीक है। अब इसका आयनन होगा तो हमें जानते हैं कि कोऑर्डिनेशन कंपाउंड में आयनन जो होता है वो ये आयनीकरण रीजन में होता है, ठीक है ना। और जो ये कोऑर्डिनेशन रीजन है, उपसहसंयोजी क्षेत्र है, ये क्या करता है, कॉम्प्लेक्स आयन बनाता है। और आयन बनेगा ये वाला, ये आयन देगा इधर वाला और ये बनाएगा कॉम्प्लेक्स आयन, ठीक है। तो अब इसको तोड़ते हैं, तो इसका, इसको ब्रेक कर देते हैं, तो अब ये बनेगा, इतना बनेगा कॉम्प्लेक्स आयन, तो लिख देते हैं सी ओ, और एमीन कितने टाइम है, पाँच टाइम, तो एन एच थ्री कितनी बार हो गया, पाँच बार। और यहाँ पर ब्रोमीन है तो ये लिख दिया हमने ब्रोमीन, ठीक है, और प्लस करके लिख देते हैं एस ओ फोर, ठीक है। अब ये एस ओ फोर जो है वो डाई नेगेटिव है, तो इस पर कौन सा चार्ज आ जाएगा, डाई पॉजिटिव। इस तरह इस आयन का नाम भी लिख देते हैं, ये है पेंटा, तो लिख दिया पेंटा एमीन, ठीक है। उसके बाद में ये जो है, अ, ब्रोमिडो, क्योंकि ब्रोमीन है तो इसको लिख देते हैं ब्रोमिडो, ठीक है। और ये है कोबाल्ट, तो यहाँ लिख देते हैं कोबाल्ट, ठीक है। और ये एक मोनोनेगेटिव और डाई पॉजिटिव के कारण दो इलेक्ट्रॉनों की और कमी, तो टोटल तीन इलेक्ट्रॉनों की कमी, तो कोबाल्ट पे आएगा थर्ड चार्ज, तो ये थर्ड, और ये चूंकि आयन है तो आगे लिख दिया आयन, ठीक है। और ये कौन सा आयन है, सल्फेट आयन, तो इसको लिख देते हैं सल्फेट, ठीक है। इस तरह से, अरे दादा कहाँ ला रही लाइन, सल्फेट, ठीक है। अब इसके बाद में जो सेकेंड एग्जाम्पल देखते हैं अपन, ये वाला, तो यहाँ पर लिख देते हैं सी ओ, ठीक है, एन एच थ्री कितनी बार, पाँच बार, यहाँ पर है सल्फेट तो एस ओ फोर, और इसके जो आयनीकरण रीजन में वो ब्रोमीन है, तो सीधी सी बात है ये यहाँ से टूटा था, तो अब ये कहाँ से टूटेगा, यहाँ से, ठीक है। तो जब इसका आयनन होगा तो इस तरह से बनेगा सी ओ, एन एच थ्री कितने टाइम, पाँच टाइम, तो एन एच थ्री लिख दिया हमने फाइव टाइम, अंदर एस ओ फोर है तो लिख दिया एस ओ फोर, और उसके बाद में यहाँ पर इस तरह से लिख देते हैं और प्लस में लिख देते हैं ब्रोमीन, क्योंकि ये कौन सा आयन देगा, ब्रोमीन नेगेटिव आयन, और चूंकि ब्रोमीन नेगेटिव है तो यहाँ पे कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव। अब S O four di negative होता और ये प्लस का, तो ये ट्राई नेगेटिव हो गया, तो कोबाल्ट पे कितना आवेश आएगा, थर्ड आवेश आएगा, तो लिख देते हैं इसको यहाँ पे, इसका नाम लिख देते हैं, तो ये है पेंटा एमिन, ठीक है। ये कौन है, सल्फेटो, तो यहाँ लिख देते हैं सल्फेटो, ठीक है। और ये कौन है, कोबाल्ट, तो यहाँ लिख देते कोबाल्ट, ठीक है, और इस पे कौन सा चार्ज है, थर्ड, तो ये थर्ड है और ये कौन है, आयन है, ठीक है। और वो कौन सा आयन है, तो वो वाला है ब्रोमीन, तो यहाँ लिख देते हैं ब्रोमीन, ठीक है। इस तरह से अगर हम देखें तो हमने ये देखा कि जो आयनन हुआ है, जो आयनन हुआ है, ठीक से समझने की कोशिश कीजिए कि इसमें जो आयनन हुआ है वो यहाँ से हुआ, ठीक है। तो इसमें जो आयन बना है वो बना है penta amine bromido cobalt third ion, ठीक है। और साथ में इसने विलयन के अंदर दे दिया सल्फेट आयन, तो यह विलयन में कौन सा आयन देता है, सल्फेट आयन देता है। लेकिन जब इसका आयनन हुआ तो इसमें क्या है, यहाँ से आयनन हुआ है तो कोबाल्ट, तो यहाँ पर बना है पेंटा एमीन सल्फेटो, ये कोबाल्ट थर्ड आयन, और इसने विलयन के अंदर किसको दे दिया, ब्रोमीन को दे दिया, तो यह विलयन में ब्रोमीन आयन देता है। तो हमने ये देखा कि ये दोनों का जो अणुसूत्र सेम है, देखिए यहाँ पे कोबाल्ट इसमें भी है, इसमें भी है, एमीन पांच बार है, एमीन दोनों में पांच पांच बार है, ये ब्रोमीन है तो इसमें ब्रोमीन अंदर है ब्रोमीन बाहर है, पर ब्रोमीन है तो सही, और इसमें सल्फेट है तो इसमें भी सल्फेट है और इसमें भी सल्फेट है, पर ये अंदर बाहर है, ठीक है। तो दोनों का जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है सेम बन रहा है, लेकिन इसका जब आयनन हुआ तो इसने विलयन के अंदर कौन सा आयन दिया, सल्फेट आयन, इसीलिए तो यहाँ लिखा है ये विलयन में सल्फेट आयन देता है। और जब इस वाले का आयनन हुआ तो ये यहाँ से हुआ, तो इसने विलयन में दिया ब्रोमीन आयन, ये देखिए ब्रोमीन आयन दिया, तो इसमें लिखा है तो ये विलयन में ब्रोमीन आयन देता है, ठीक है ना। तो आप ये समझे कि इन दोनों का जो अणुसूत्र है वो समान है, लेकिन आयनन जब हुआ तो आयनन के पश्चात दोनों ने अलग-अलग आयन दिए, मतलब इनका जो आयनन के पश्चात अलग-अलग आयन दिए, तो आयनन समावयवता ही तो इसमें क्रिएट हुई है। मतलब किसकी वजह से हुई है, आयनन की वजह से, क्योंकि इसमें आयनन अलग टाइप से हो रहा है और इसमें आयनन क्या हो रहा है अलग टाइप पर। इसमें आयनन के बाद सल्फेट आयन मिल रहा है, इसमें आयनन के बाद क्या मिल रहा है, ब्रोमीन आयन मिल रहा है, ठीक है। तो ट्वेल्थ के स्टूडेंट इसको कैसे अटेम्प्ट करेंगे, कौन सी समावयवता को, आयनन समावयवता को, ठीक है ना। क्योंकि जब आपको क्वेश्चन आएगा कि आयनन समावयवता लिखिए, आयनन समावयवता को समझाइए, आयनन isomerism को, ionisation isomerism को, तो आपको लिखना है, क्या लिखना है, जब किसी यौगिक के, यौगिकों के अणुसूत्र समान होते हैं, लेकिन कौन सी क्रिया के थ्रू, यहाँ पे कौन सी क्रिया हो रही है, आयनन, किंतु आयनन के पश्चात वह विलयन में भिन्न भिन्न आयन देते हैं, तो वे एक दूसरे के क्या कहलाते हैं, आयनन समावयवी। और ये जो घटना घटी है इसको क्या बोलते हैं, आयनन समावयवता। एक बार फिर से ट्वेल्थ के स्टूडेंट इसको कैसे लिखेंगे, जब उपसहसंयोजी यौगिकों के अणुसूत्र समान होते हैं लेकिन आयनन के पश्चात वो विलयन में भिन्न भिन्न आयन देते हैं, तो एक दूसरे के कहलाते हैं आयनन समावयवी, और ये जो घटना है इसे कहते हैं आयनन समावयवता। फिर ट्वेल्थ के स्टूडेंट ये परिभाषा लिख देंगे और उसके बाद में इस ये एग्जाम्पल लिख देना और ख़त्म। यहाँ तक तो बात ख़त्म हो जाती है। अब थोड़ा हाई लेवल पे जाते हैं NEET के NEET के स्टूडेंट और नर्सिंग के स्टूडेंट के हिसाब से कि कैसे पता चला कि ये सल्फेट आयन बनाए और यहाँ पर कौन सा आयन बन आयन बना है, ब्रोमीन आयन। तो क्या होता है जब हम इस वाले compound की, कौन से compound की, इस वाले compound की क्रिया कराते हैं, इसको हटा देते हैं। इस वाले compound को अगर हम बेरियम क्लोराइड के साथ क्रिया कराते हैं, किसकी, इसकी, ठीक है, तो ये लिख देता हूँ मैं B A C L two, ठीक है। जब इसकी मैं बेरियम क्लोराइड से क्रिया कराता हूँ तो अगर ये सल्फेट आयन देगा तो ये क्लोरीन को रिप्लेस करेगा, ठीक है, ये सल्फेट आयन देना ना, तो ये लिख देते हैं एस ओ फोर डाई नेगेटिव। तो अब ये क्लोरीन को रिप्लेस कर देगा और ये जाकर यहाँ लग जाएगा, तो ये बना लेगा B A S O four, barium sulphate बना लेगा। और जो बेरियम सल्फेट होता है वो कौन से रंग का होता है, सफ़ेद रंग का, तो ये सफ़ेद अवक्षेप दे देता है। और जैसे सफ़ेद अवक्षेप आता है तो हम समझ समझ जाते हैं कि सल्फेट साल्ट का लवण बनाए, मतलब बेरियम सल्फेट बनाए। चूँकि बेरियम सल्फेट तभी बन पाएगा जब ये जो हमारा compound है सल्फेट आयन देगा, और सफ़ेद अवक्षेप आने से हम समझ गए कि ये वाला compound जो होता है वो कौन सा आयन देता है, सल्फेट आयन देता है, ठीक है। लेकिन जब इस compound की बात करते हैं, इस वाले compound की, तो अगर हम इसकी क्रिया किससे कराएं, अगर हम इसकी क्रिया कराएं सिल्वर नाइट्रेट से, तो ए जी एन ओ थ्री से, तो ये विलयन में कौन सा आयन देता है, ब्रोमीन आयन, तो ये ब्रोमीन नेगेटिव हो गया। अब ब्रोमीन इसको रिप्लेस करेगा किसको, एन ओ थ्री को, और यहाँ बनाएगा ए जी बी आर, मतलब ब्रोमीन का लवण बनेगा। और ब्रोमीन का जो लवण होता है, ब्रोमीन का जो लवण होता है वो होता है हल्के पीले रंग का, तो ये हल्के पीले रंग का क्या देगा, अवक्षेप देगा। अगर हल्के पीले रंग का अवक्षेप आ रहा है मतलब ब्रोमीन लवण बना है, मतलब विलयन में जो है ब्रोमीन आयन है, तो इस तरह से क्लियर हो जाता है कि ये वाला जो compound है वो सल्फेट आयन देता है, इसलिए बेरियम क्लोराइड के साथ इसकी रिएक्शन करने पर बेरियम सल्फेट का सफ़ेद अवक्षेप मिला। और इससे क्लियर होता है कि ये वाला जो क्लोरीन है वो कौन सा आयन देता है, ब्रोमीन, क्योंकि अगर इसकी सिल्वर नाइट्रेट से क्रिया कराई जाए तो इसमें ए जी बी आर का हल्के पीले रंग का अवक्षेप बनता है। तो ये तो थोड़ी बात करी हमने किसके हिसाब से, NEET के स्टूडेंट के हिसाब से। अब ट्वेल्थ के स्टूडेंट के हिसाब से तो आप समझ गए हो कि आपको ये डेफिनेशन लिखना है और फिर ये एग्जाम्पल लिखना है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको आयनन समावयवता समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक पढ़ते रहिए। Best of luck for your exam.